दोस्तो हार्दिक पांडिया को लेकर रिसेंटली एक खबर सामने आई जिसमें ये बताया गया कि हार्दिक पांडिया और नताशा स्टैन को एक दोनों डाइवॉस ले रहे हैं अब इसके पीछे का रिजन कोई भी नहीं जानता लेकिन ये बात तो तय है कि नताशा और हर्दिक का डाइवॉस होता है तो दोनों में से एक इंसान की प्रॉपटी एक इंसान के पास चली जाएगी और हर्दिक की 70% प्रॉपटी नताशा के पास जाने की बात जो चल रही है जैसे कि अबने आपको बता है तो जिसमें फैंस भी रियक करती नजर आ रहे है उसमें एक और ट्विस्ट सामने आ गया है दरसले ये ट्विस्ट है कि हर्दिक की जो ज़्यादा तर प्रॉपटी है वो पूरी तरीके से उनकी मम्मी के नाम पर है और इस चीज का खुला सा उन्होंने breakfast with champions के दोरान किया था जब गौरव कपूर के साथ उनका एक interview आया था इस interview में उन्होंने ये बात पहले ही कह दी थी कि साफ तोर पर मेरी सारी properties मेरे भाई की properties in fact मेरे पापा की भी property सब मेरी मम्मी के नाम पर है और मेरी मम्मी ने पहले ही ये चीज मुझे बता द रहे हैं क्या कहना है इसके बारे में आपका कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर बताएं और भी updates के लिए सब्सक्राइब करें चानल देखो देखो को